नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel baby and kids care में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको एक साल के अंदर के बेबीज़ को बहुत बार आपको देखने को मिलेगा कि सर्दी और खांसी की समस्या हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि छोटे बच्चे की इम्यूनिटी सिस्टम, रोग प्रतिरोधक प्रणाली जो है वो काफ़ी ज़्यादा विकसित नहीं होती है, जिसकी वजह से वो किसी भी इन्फेक्शन से बहुत जल्दी जो है प्रभावित हो जाते हैं और उनको सर्दी खांसी ऐसी नॉर्मल सी कॉमन प्रॉब्लम बहुत बार आती है साल भर के अंदर के बच्चों को। तो चलिए आज इसी के विषय में बात करने वाले हैं कि ऐसी कितनी सारी होम रेमेडी है, इतनी छोटी-छोटी जो टिप्स हैं, जो घरेलू आपकी चीज़ें होती हैं, उसी से आप अपने बच्चे को रिलीफ पहुंचा सकते हो और ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल होता है, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि मेरी डेली आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे और सबसे पहले आप मेरी वीडियोस को देख पाएंगे। और मेरा एक कॉन्सेप्ट है कि ये यूट्यूब फैमिली जो है मेरी वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाए, इसके लिए आप आज ही मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं टॉपिक। सबसे पहली बात ये है कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको सर्दी जब हो जाती है तो आप कैसे पता लगा पाओगे कि सर्दी इनको होने वाली है। तो सबसे पहला सिम्टम ये होता है कि जिस दिन सर्दी होती है, यानी नाक बहना स्टार्ट होता है, उसके एक दिन पहले से बच्चा बहुत ज़्यादा रोना स्टार्ट करता है, क्योंकि सिम्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं, बच्चे के गर्दन जो है उनमें दर्द स्टार्ट हो जाता है, बच्चा सांस लेने में कंफर्ट नहीं होता है, तो बच्चा बहुत चिड़चिड़ा हो जाएगा, बहुत रोएगा और उसके बॉडी का टेम्परेचर भी आपको थोड़ा गर्म दिखेगा। सेकेंड डे आप देखोगे कि बच्चे का नाक बहना स्टार्ट हो गया है और बच्चे को सर्दी हो गई है, बुखार हो गया है। तो दोस्तों देखिए, जब सर्दी हो जाती है बच्चे को तो सबसे पहले नाक बंद हो जाता है। आम आदमी भी, इंसान जो बड़ा व्यक्ति है वो भी कितना ज़्यादा परेशान होते हैं, कोई भी लोग जिनको सर्दी हो जाती है तो छोटा बच्चा कितना सफ़र करता है आप समझ सकते हो। तो एज ए पेरेंट आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट इस चीज़ को लेना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेना चाहिए, क्योंकि सर्दी ऐसे बोलने में तो एक कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन जब एक छोटे बच्चे को होती है तो बहुत ही ज़्यादा उसको पीड़ा होती है, जिसको आप एज ए पेरेंट बहुत जल्दी आप, अ, दूर कर सकते हो होम रेमेडी के थ्रू। तो जब, अ, सर्दी बच्चे को होती है तो नाक बंद हो जाता है, नाक बंद होने के कारण बच्चा काफ़ी रोता है और ठीक से दूध भी नहीं पी पाता है। और जब बच्चा दूध नहीं पिएगा तो उसके पास जो है पोषक तत्व नहीं पहुंचेंगे। तो सबसे फर्स्ट ये है कि आपको बच्चे का जो नाक है उसको खोलना है, और उसके लिए सबसे बेहतर टिप ये है कि टिप नंबर वन, आप क्या करिए दोस्तों, एक स्टीमर होता है जो बेबी के लिए बहुत ही ज़्यादा इजीली आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा, जिसके पिक्चर मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये दो से अढ़ाई सौ रुपये में आता है, ये मेरे पास भी है। और इस स्टीमर में आपको करीब एक गिलास पानी डालना होता है और थोड़ी सी आप विक्स इसमें मिला सकते हैं, जो विक्स वेपोरब आती है ना वही वाली, आप थोड़ी सी आधे चम्मच से भी कम इसमें घोल दीजिए और इसको जो है आ, किसी भी एक कमरे में इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में लगाकर ऑन करके छोड़ दीजिए। और उस रूम की जितने विंडोज़ हैं और जो भी डोर है, मतलब खिड़की दरवाजे सारे बंद करके आप निकल जाइए बाहर। पाँच मिनट के बाद आप बच्चे को लेकर इस रूम में आइए और उसके बाद आराम से पंद्रह मिनट तक गोदी में लेके बच्चे को बैठिए, क्योंकि सारा रूम जो है वो स्टीम से भर जाएगा और ये जो नेचुरल स्टीम है वो बच्चे के नाक में जाएगा और बच्चे का नोज़ल काफ़ी जल्दी खुल जाएगा। इसके बाद जो सेकंड चीज़ है वो ये है कि जैसे आप गलाला करते हैं नमक पानी से, पानी में नमक को डाल दिया, गुनगुना कर दिया और उसके बाद गलाला करते हैं, तो सेम यही चीज़ बच्चे को आप नहीं कर सकते हैं। तो बच्चे को कैसे आपको इसको देना है, तो सबसे पहले जब जैसे ही आप पानी को उबालेंगे और नमक डाल के छोड़ देंगे, वैसे ही आप इसको पूरा ठंडा करने के लिए छोड़ दीजिए। जब नमक अच्छे से मिल जाएगा, पानी अच्छे से ठंडी हो जाएगी, तो किसी भी बॉटल में इसको भर लीजिए और उसके बाद कोई भी ड्रॉपर लीजिए और जब बच्चे को आपका दूध पिलाने का टाइम है, दूध पिला रहे हैं, उसके पहले नाक में एक या दो बूंद आप डाल दीजिए, इससे ज़्यादा नहीं। बच्चे को बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाएगी, नाक खुल जाएगा और सांस काफ़ी अच्छे से ले पाएगा, जिसकी वजह से वो फीड भी काफ़ी अच्छे से करेगा और जो भी अगर सॉलिड पे है सिक्स मंथ के बाद तो वो खा भी पाएगा ठीक से। अब ये तो हो गई कि नाक कैसे ओपन करना है, लेकिन इतना ही नहीं है दोस्तों, इसके बाद आपको और भी होम रेमेडी बच्चे को देनी पड़ेगी ताकि अंदर से सर्दी ठीक हो, कफ निकल जाए और फिर ये रिपीट बच्चे को ना आए। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है जो टिप नंबर थ्री है वो ये है कि बच्चे के लिए आपको एक बहुत ही अच्छे घूटी के टाइप का औषधि देना होगा, जिसके लिए आपको शुद्ध देसी घी गाय का लेना है। अगर आप गाय का घी घर में निकाल सकते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है, अदरवाइज़ किसी अच्छे ब्रांड का घी ले लीजिए गाय का। एक चम्मच घी को गर्म कर लीजिए और इसमें डालिए आप अदरक की जूस, यानी अदरक को कूट लीजिए और अदरक को निचोड़ लीजिए। तीन चार चम्मच जो है आपको इस जूस को इस घी में मिलाना है, शुद्ध देसी गाय घी में, और इसमें मिला के उसके बाद आपको बहुत ही थोड़ा सा शहद मिला देना है। इसको अच्छे से मिला करके ठंडा कर लेना है और उसके बाद जो है बच्चे को एक चम्मच रात में सोने से पहले दे देना है, पिला देना है आपको। अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है तो आप ये चीज़ दो बार कर सकते हो, दिन में सुबह भी दे सकते हो, रात भी दे सकते हो। बहुत ही अच्छा नेचुरल होम रेमेडी है, जिसकी वजह से जितने भी कफ होते हैं फेफड़े में जमा वो सब निकल जाते हैं बच्चे के, सर्दी काफ़ी ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाती है। क्योंकि दोस्तों अदरक जो है वो बहुत ही अच्छा नेचुरल एंटीबायोटिक का काम करता है और ये सर्दी में बहुत ज़्यादा इफेक्टेड इफ़ेक्टिव होता है, बहुत अच्छा होता है। तो आप ये ज़रूर दीजिएगा अपने बच्चे को। और इसके बाद जो है दोस्तों तुलसी का पत्ता काफ़ी ज़्यादा नेचुरल औषधि है जो काफ़ी प्राचीन ज़माने से यूज़ करते आ रहे हैं।
तो तुलसी के चार पांच पत्ते लेने हैं, आपको इसको अच्छे से कूट लेना है और इसका जो रस है वो निकाल लेना है। उसके बाद इसमें मिलाना है शहद, काफ़ी कम शहद मिलाइए। दोनों का पेस्ट अच्छे से बना दीजिए, बच्चे को चटा दीजिए या फिर आधा स्पून बच्चे को आप पिला सकते हैं। अगर छः महीने के ऊपर का बच्चा है तो आधा चम्मच दे दीजिए, अगर छः महीने के अंदर का बच्चा है तो दिन में तीन बार आप इसको जबान पे उसके चटा दीजिए तो काफ़ी ज़्यादा उसको रिलीफ मिल जाएगी। इसके बाद होता है जायफल। जायफल काफ़ी गर्म होता है, इसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है। तो जायफल जो है उसको आपको क्या करना है कि सील पे थोड़ी देर भिगो के रखना है, फिर सील पे थोड़ा सा इसको पेस्ट के जैसे घस लेना है। जब पेस्ट के जैसा निकलने लगेगा तो उस पेस्ट को बच्चे को डायरेक्टली जबान पे चटा दीजिए। ये आप रात के टाइम करिएगा, काफ़ी जल्दी बच्चे को रिलीफ मिलेगा और सर्दी जो है वो गायब हो जाएगी बच्चे की। और इसके बाद जो टिप है वो ये है कि बच्चे का जो ये होता है हेड का पार्ट होता है, ये नाजुक जो पार्ट होता है जो सर के ऊपर होता है, आप फील करते होगे छः महीने के बच्चे को तो बहुत इजीली छः महीने के अंदर के बहुत नाजुक पार्ट होता है। उसके बाद ये थोड़ा थोड़ा हार्ड होने लगता है और एक साल तक आते आते पूरा हार्ड हो जाता है। तो वहाँ पे आपको क्या करना है कि सरसों का तेल आपके हाथ पे रखना है। रात में सोते सोने से पहले बच्चे के सर पे इस तरीके से रख के मालिश कर देना है, थोड़ा रब कर देना है। और ये करने के बाद जो बच्चा है वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है क्योंकि सरसों का तेल काफ़ी गर्म होता है। तो नेचुरल तरीके से ये सर्दी को भगाने का काम करता है। इसके बाद ये तो हो गई कि आप क्या बच्चे को दे सकते हैं, लेकिन इसके बाद भी दोस्तों बच्चे को सोते टाइम भी आपको कुछ ऐसी चीज़ें लगानी होगी उसके बॉडी में ताकि सर्दी को जो है जल्दी से आप भगा पाओ। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको सरसों का तेल लेना होगा, जिसमें तीन से चार कलियां जो है कूट कर डालनी पड़ेगी लहसुन की, और लहसुन काफ़ी गर्म तासीर का होता है, साथ में आपने जो सरसों का तेल है वो भी काफ़ी गर्म होता है और एंटीबायोटिक होता है। इन दोनों चीज़ों को मिला देना है। इसमें डालना है थोड़ा सा अजवाइन और एकदम दो से तीन चुटकी हल्दी। इन सबको मिला के आपको अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देना है गैस पे। जब तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद कम्प्लीटली तेल को ठंडा कर लीजिए और जिस समय बच्चा सोया हुआ है रात के समय, उस समय उसके तलवे पे यानी पैर के नीचे पूरे तलवे में इस तरीके से रब करना है। उसके बाद गले में थोड़ा सा लगाना है और छाती में अच्छे से आपको मलना है। ऐसा करके बच्चे को आप सुला दीजिए। ठीक है दोस्तों, इससे काफ़ी रिलीफ मिलता है बच्चे को और बच्चे का जो है बलगम वगैरह जो भी है संक्रमण फेफड़े में वो भी बहुत जल्दी रिलीज होता है, बच्चा जो है बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, आप भी ये फील करोगे। एक टिप ये भी रहेगी कि बच्चे को ज़्यादा ढक के सफोकेशन में सुलाने की ज़रूरत नहीं है। बच्चे को नॉर्मल ब्लैंकेट वगैरह दीजिए, काफ़ी ज़्यादा मत ढकिए क्योंकि उस समय हंड्रेड फीवर बच्चे को होती है जो कि नॉर्मल होती है सर्दी के समय। तो आपका बच्चा जो है इतना ज़्यादा कवर आप कर दोगे तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम में आ जाएगा, और भी ज़्यादा वो सफोकेटेड फील करेगा, परेशान हो जाएगा, ठीक से नींद नहीं ले पाएगा। तो आपको थोड़ा ये भी ध्यान रखना है।
और इसके बाद टिप ये है कि विक्स वेपोरब काफ़ी ज़्यादा इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, तो जब बच्चा सो रहा है उस समय आप गले में और फिर छाती में थोड़ा सा विक्स लगा सकते हो ताकि बच्चे को इमीडिएट सांस लेने में रिलीफ मिले। और रात के समय सोते टाइम ऐसा करोगे तो बच्चा ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देगा, क्योंकि अगर बच्चा जगा हुआ रहता है फिर आप लगाते हो तो विक्स थोड़ा सा सनसनाता है, इसलिए बच्चा थोड़ा अनईजी हो जाता है, इसलिए लगवाना नहीं चाहता है। इसलिए रात के समय आप ये सारी चीज़ें करिएगा। ये बहुत मेन मेन चीज़ें थी और बहुत नेचुरल चीज़ें थी जो मेरी नानी दादी से मैंने सुनते आ रही हूँ और काफ़ी प्राचीन ज़माने से ये सारी चीज़ें की जा रही है। जब मेडिसिन का युग नहीं था तब से ये सारी होम रेमेडी चलती आ रही हैं और इससे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है और नेचुरल तरीका है दोस्तों ये। तो मैं आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। आप इसको ज़रूर फॉरवर्ड करिएगा अपने फ्रेंड्स को, उनकी भी मदद करिए इस वीडियो के द्वारा। और अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और लास्ट में एक ख़ास टिप ये रहेगी दोस्तों कि देखिए, जब भी बच्चे को सर्दी में बहुत तेज़ बुखार हो जाती है, बच्चा काफ़ी टाइम लेटा हुआ है, आँख नहीं ओपन कर रहा है, आंखों के पास लालिमा आपको दिखाई दे रही है, तो इमीडिएट डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि सर्दी के बाद काफ़ी ज़्यादा चांस रहते हैं कि अगर ये बढ़ जाता है तो बच्चे को निमोनिया हो जाता है, फेफड़े में संक्रमण हो जाती हैं, जिसके लिए आपको मेडिकल ट्रीटमेंट से ही ये ठीक होता है, होम रेमेडीज़ की नहीं होती है, मेडिकल फैसिलिटी बच्चे को देना पड़ता है। तो तुरंत आप जाइए डॉक्टर से मिलिएगा, उसकी फिर ट्रीटमेंट अलग होती है और उस पर भी मैं सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगी अगर आप चाहते हैं तो। तो अभी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना और अपने बच्चे का ख्याल रखिए दोस्तों। टेक केयर, नमस्कार।